Everyone, welcome to my channel. मैं नंदिनी, आप सभी को स्वागत है मेरे प्रेगनेंसी pcod pregnancygtips पे। तो अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल घंटी को प्रेस जरूर करें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा कि आज की मेरी वीडियो क्या है और आपको मेरी वीडियो से क्या फ़ायदा होने वाला है। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए मैं वीडियो को सीधा आगे बढ़ाती हूँ कि आखिर आज मैं क्या बात करने वाली हूँ। अगर अभी तक मेरे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो नहीं किए हैं तो जाके वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं या फिर वहाँ पे बातें कर सकते हैं, जिससे आप जो बातें यहाँ पे नहीं लिख सकते हैं, कमेंट्स में नहीं लिख सकते हैं, वहाँ वहाँ पे जाके इंस्टाग्राम पे आप मुझसे बात कर सकते हैं और वहाँ पे बातें बता सकते हैं, जिससे मैं यूट्यूब पे आके वीडियो बनाऊँगी और आपको समझ में आएगा कि आखिर आपका प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है। तो आज मैं बात करूँगी कि जिन महिलाओं को पीरियड अच्छे से खुल के नहीं आता है तो वो क्या करेंगे जिससे पीरियड खुल के आएगा और उनका प्रॉब्लम ख़त्म होगा। क्योंकि अगर आपके हर महीने पीरियड खुल के नहीं आएगा तो ये भी बहुत बड़ा समस्या है। जो भी आपका शरीर का गंदगी है जो आपका शरीर में ही रह जाएगा, जिससे आपको पीसीओडी होने का बहुत ज़्यादा संभावना हो सकता है। क्योंकि आपका गंदगी ही नहीं निकलेगा, जो भी एक महीने में डस्ट बनता है जो हमारे पीरियड के थ्रू निकल जाता है बाहर, अगर वो बाहर नहीं निकलेगा तो फिर आपको बहुत समस्या, मतलब गांठें बन सकती है। तो गांठें बन जाएगा तो वो फिर पीसीओडी का संभावना होगा। तो ये गांठें ना बनने के लिए आप हर महीने आपका अगर अच्छे से पीरियड दो से तीन दिन अच्छे से रेगुलर आ जाता है तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो आज मैं बात करूंगी कि आखिर पीरियड को रेगुलर कैसे खुल के आएगा, रेगुलर कैसे होगा। तो अगर आपको पीरियड एक दिन रहता है या फिर थोड़ा सा रहता है तो आप अजवाइन का सेवन कीजिए। अजवाइन का आप गोली बना के उसको खा सकते हैं या फिर अजवाइन का चाय पी सकते हैं। आप मीठा का यूज़ कीजिए, आप अपने ओटी को सेकिए, जिससे आपका ओटी में जो भी सूजन होगा वो नॉर्मल होगा और आपका पीरियड खुल के आएगा। क्योंकि जब सूजन फूल जाता है तो जिससे हमारा पीरियड जहाँ से आती है वहाँ का मुंह बहुत छोटा हो जाता है और हमारा पीरियड खुल के नहीं आता है। तो आप अगर आपका ओटी सूजा हुआ होगा तो ये सब चीज़ कीजिए, क्योंकि सूजने के वजह से ही हमारा पीरियड खुल के नहीं आता है और लोगों को पता भी नहीं चलता है कि कैसे पीरियड ठीक करें। तो उसमें फिर दर्द भी बहुत होता है, क्योंकि नॉर्मल सी बात है जब हमारा जहाँ से आएगा पीरियड और वो उसका मुंह छोटा रहेगा तो दर्द तो होगी ही। अगर तो ये सब चीज़ सेवन कीजिए, आप गर्म पानी का ज़्यादा यूज़ कीजिए। आप अपने पीरियड के टाइम जब आपका पीरियड आता है उस टाइम उसके दो दिन पहले से ही आप गर्म पानी का यूज़ कीजिए। आप गर्म पानी से नहाइए। अभी ठंडी का मौसम है तो ये सब चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं जिससे जिससे पीरियड आपका खुल के आएगा। तो आप गुड़ का इस्तेमाल कीजिए। अगर आपका पीरियड आज आ गया है तो आप आज गुड़ खा के देखिए, आपका पीरियड बिल्कुल खुल के आ जाएगा। आप दालचीनी का सेवन कीजिए, उससे भी पीरियड खुल के आता है। आप अलसी का यूज़ कीजिए, उससे भी आपका पीरियड बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। तो आशा करती हूँ कि आपको ये मेरा वीडियो समझ में आ गया होगा, मेरी टॉप टिप्स आपको समझ में आ गई होगी। तो आज की वीडियो इतना ही, फिर मिलेंगे एक अच्छी सी वीडियो के साथ। बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। बाय, जय हिंद।